Hey guys, welcome to EduMantra. मेरा नाम है धनलक्ष्मी और आज मैं आपको एक पोइट्री सिखाने जा रही हूँ। उससे पहले मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहती हूँ। जब आप छोटे थे तो आपको याद होगा बचपन में आपकी मम्मी आपको डराया करती थी कि अगर बात नहीं सुनोगे तो तुम्हें बाथरूम में बंद कर देंगे, राइट? और हमें बहुत डर लग जाता था और हम चुपचाप सारी बातें सुन लेते थे। ऐसा क्यों होता था? बाथरूम में बंद हो जाएंगे तो क्या हो जाएगा, कुछ भी तो नहीं होगा प्रॉब्लम, लेकिन बंद रहने से डर लगता था हमें। तो ऐसे ही कुछ डर जानवरों को भी तो लगता है, फिर भी हम उन्हें बंद रखते हैं, राइट? तो ये है हमारी पोइट्री जिसका नाम है a tiger in the zoo, जिसमें हम देखने जा रहे हैं एक एनिमल की लाइफ कैसी होती है ज़ू में, जिसे बिना गलती के बंद की कर दिया जाता है। तो शुरू करते हैं ये पोइट्री। तो यहाँ मैंने पोम जो है लिखी हुई है, मैं पहले रीड करके सुना देती हूँ। <clears throat> He stalks in his vivid stripes the few steps of his cage, on paths of velvet quiet in his quiet rage. So यहाँ पे ही कौन है, यहाँ नाम नहीं दिया गया है, बट उसके आगे जो डिस्क्रिप्शन उसका होता है उससे हमें समझ में जा, आ जाता है कि ये जो ही है वो एक TIGER है। तो ही स्टॉक, स्टॉक मतलब किसी का पीछा करना। तो वो अपने विविड स्ट्राइप्स यानी बहुत ही कलरफुल स्ट्राइप्स, तो स्ट्राइप्स कौन सी एनिमल को होता है, TIGER को ही होता है, राइट? सो वो अपने उसकी बॉडी पे पूरी विविड बहुत ही कलरफुल स्ट्राइप्स है और वो क्या कर रहा है, वो पीछा कर रहा है, यानी ऐसे धीरे दबे पाँव चलना, वो ऐसे स्टॉक कर रहा है। बट वो कितना चल पा रहा है, he is only able to walk few steps of his cage, वो सिर्फ अपने केज के कुछ कदम तक चल पा रहा है। तो एक बड़े से TIGER को जो बड़े से जंगल में घूमना चाहिए, उसे हमने एक छोटा सा केज दे दिया है, एक पिंजरा दे दिया और बेचारा उसी में कैद होकर चल रहा है। And on pads of velvet quiet, pads यानी जो उसके पैर होते हैं, क्लॉज होते हैं TIGER के, उसके नीचे आप देखोगे ऐसे round round balls type pads होते हैं, राइट? सो उसको, उसके जो पॉ है, उसकी जो पैर है, उसको कंपेयर किया गया है किससे, वेलवेट से। आपने वेलवेट देखा होगा, बहुत स्मूथ होता है। तो जो टाइगर्स होते हैं उसके जो कदम होते हैं बहुत ही सॉफ्ट होते हैं ताकि आवाज़ ना पाए जब वो शिकार करे। तो वो ऐसे ही कुछ अपने कदमों के कदमों को रख के, जो बहुत ही क्वाइट कदम है उसके रख के चल रहा है। और उस कदमों के साथ एक और चीज़ है जो बहुत शांत है, क्वाइट है, जो कि है उसका रेज। रेज यानी गुस्सा। अब गुस्सा शांत कैसे हो सकता है? ऑब्वियसली जब एक शेर को उसके पिंजरे में कैद कर दिया जाता है तो उसे गुस्सा आता है, लेकिन वो गुस्सा कर नहीं सकता है, उसे अपने गुस्से को शांत करना पड़ता है, गुस्से को दबा कर चलना पड़ता है, वरना या तो जो केज ओनर्स है वो उसे मारते हैं, पीटते हैं, खाना नहीं देते हैं, तो इसलिए उसे अपने गुस्से को काबू में करके चलना पड़ता है।
अब जो पोएट है वो नेक्स्ट स्टैंजा में हमें बताता है कि उसे एक्चुअल में किस लाइफ में रहना चाहिए था। तो वो कहता है कि जो TIGER है, he should be lurking in shadows. Lurking मतलब ऐसे, अ, बैठे रहना और किसी, अ, शिकार का इंतज़ार करना। ओके, सो, अ, किसी, अ, you know जंगल में किसी अंधेरे में छुपे हुए किसी शिकार का इंतज़ार करते हुए उसे बैठना चाहिए, ना कि इस केज के चार चक्कर काटते हुए। He should be sliding through long grass, बड़ी बड़ी लंबी लंबी घास के बीच में से उसे, अ, चलना चाहिए। और कहाँ पहुँचना चाहिए? एक वाटर होल यानी एक लेक, वाटर बॉडी के पास पहुँचना चाहिए जहाँ पे plump deer pass. So plump deer मतलब एकदम हट्टे कट्टे जो डियर्स होते हैं, तो वो जहाँ से गुजरते हैं वहाँ पे उसको चोरी छुपे ऐसे चलना चाहिए और उसे उनका शिकार करना चाहिए। एक जानवर का जो, अ, नेचुरल, अ, प्रवृत्ति है, उसकी जो हैबिट है वो है शिकार करना, राइट। सो उससे वो छीन ली जाए तो उसकी लाइफ में कुछ बचता नहीं है। तो ऐसा कुछ, अ, उसे करना चाहिए, बट हालांकि वो ऐसा अपनी लाइफ जी रहा है। फिर आगे वो कहते हैं poet, he should be snarling around houses. Snarling मतलब आपने देखा होगा ऐसे अपने जो टीथ, अ, फाड़ के ऐसे एनिमल्स दिखाते हैं, ऐसे साउंड करते हैं। That sound is called, it's a very rough sound, बहुत ही रफ साउंड एनिमल्स निकालते हैं, तो वो साउंड को स्नार्लिंग साउंड कहना कहते हैं। और जनरली गांव में, जंगल में, आस, जो जंगल के आसपास के गांव होते हैं वहाँ पर जो है, अ, शेर की आवाज़ काफ़ी आती है, राइट। सो, अ, जंगल के किनारे उसे जो है, अ, भटकना चाहिए और स्नार्लिंग साउंड निकालना चाहिए। Bearing his white fangs, fangs यानी जो बड़े-बड़े टीथ होते हैं, अ, जानवर के, वो उसको बेयर करना यानी अनकवर करना यानी खुला करना और उसे उसके क्लॉज और फैंग्स दिखा के उसे विलेज को टेरराइज करना यानी डरा धमका के घूमने की आदत होती है। एक TIGER जो होता है वो एक बहुत ही, अ, पावरफुल एनिमल है, बट यहाँ पर वो बेचारा सहमा सहमा केज में घूम रहा है। But he is locked into a concrete cell. Concrete यानी it's a cement like substance, तो सीमेंट की जो केज में वो सेल यानी केज, जेल को भी सेल कहते हैं, बंद है यहाँ पर बेचारा। His strength behind the bars, so उसकी जो ताकत है वो उस केज के पीछे रह चुकी है, तो उसकी ताकत जो है बाहर नहीं आ सकती। और he is talking the length of his cage, सिर्फ वो उतने हिस्से में ही वो चल रहा है बेचारा। और जो विजिटर्स है, जो बच्चे उसे देखने आते हैं, जो विजिटर्स उसे देखने आते हैं, वो उन सबको इग्नोर करके चुपचाप बस चल रहा है। Why is he ignoring? Because he is angry with human beings. उसे ह्यूमन बींग्स पे बहुत गुस्सा आ रहा है, इसलिए वो उन बच्चों को, उन, uh, विजिटर्स को देख के इग्नोर कर रहा है। फाइनल स्टैंजा देखते हैं।
He hears the last voice at night. और जब वो रात में सोता है, सोने के लिए जाता है, तो फिर उसे आवाज़ें सुनाई देती है। किसकी आवाज़ें सुनाई देती है? पेट्रोलिंग कार्स की। पेट्रोल यानी आपने सुना होगा ये वर्ड पेट्रोल, क्राइम पेट्रोल होता है, एक सीरियल आता है, क्राइम पेट्रोल नहीं है वो पेट्रोल है। पेट्रोल मतलब चक्कर काटना, किसी की गार्ड को, किसी को गार्ड करते हुए उसके सावधानी बरतना। सो, जो कार्स होती है रात में, जनरली जो पुलिस वैन या फिर जो सिक्योरिटी लोग होते हैं उनकी कार्स जो है जू के आसपास चक्कर काटती है, तो उनकी वॉइसेस वो सुनता है और बेचारा अपने केज में बैठ के बस क्या करता है, वो सोता नहीं है, वो आसमान में जो है तारों को देखता है और उसकी ब्रिलियंट आईज और ब्रिलियंट स्टार्स। सो देखो उसकी आईज और स्टार्स दोनों को ब्रिलियंट कहा गया है। जैसे ही जैसी चमक तारों में होती वैसी चमक उसकी आँख में है, because जो स्टार्स है वो उसको होप देते हैं, because stars जो है एक खुले आसमान में आज़ाद होते हैं, वैसे ही वो उस खुले जंगल में एक आज़ाद तारा बनना चाहता है। सो, इसके साथ हमारी जो है पोइट्री वो एंड हो जाती है। सो, यहाँ पे कुछ न्यू वर्ड्स है जो हमने सीखे हैं इसमें। स्टॉक मतलब फॉलो यानी पीछा करना किसी का, आप किसी को फेसबुक पे स्टॉक करते हो, राइट। उसके बाद विविड यानी ब्राइट कलर्ड, बहुत ही ब्राइट कलर्स होते हैं, वाइब्रेंट कलर्स होते हैं। पैड जो कि मैंने बताया है आपको एनिमल्स के पॉ। रेज यानी गुस्सा, लर्क यानी जो मैंने आपको वापस बताया था छुपे रहना किसी का शिकार करते हुए। स्नार्ल यानी वार्निंग साउंड्स जो एनिमल्स निकालते हैं। बेयर यानी खोलना, फैंग टीथ, पेट्रोल, राइट, क्या क्राइम पेट्रोल यानी जो है आ, किसी का किसी को गार्ड करना। ओके, सो यहाँ पर आ, जो फिगर्स ऑफ स्पीच है अगर आपसे पूछा जाए एग्जाम में तो यहाँ पे main three figures of speech है। फर्स्ट है पर्सोनिफिकेशन, मानवीकरण। TIGER को ही बोला गया है, TIGER एक एनिमल है उसे इट बोलना चाहिए, बट यहाँ ही बोला गया है यानी उसे एक इंसान रूप दिया गया है और इंसान का रूप इसलिए दिया गया है ताकि हम उसकी फीलिंग्स को वैल्यू करें और उसकी तकलीफ़ को समझें। और मेटाफर है, मेटाफर यानी कंपैरिजन, इसका मैंने एक वीडियो बनाया है, आप फिगर्स ऑफ स्पीच उसमें देख सकते हैं। सो कंपैरिजन किया गया है TIGER के पॉ का किसके साथ, वेलवेट के साथ। और फाइनली यहाँ पे एलिट्रेशन है, ये sounds like plum, pass, behind bars, ब ब प प। ओके, सो ये तीन मेजर है लिटरेरी डिवाइसेस यानी फिगर्स ऑफ स्पीच। उसके अलावा छोटे मोटे आपको और भी मिल सकते हैं। इस पोइट्री की थीम देखिए, ये थीम आपको आंसर्स में भी हेल्प करेगी, आप आंसर में ये थीम लिख सकते हैं। सो, uh, सबसे पहला थीम है इसमें helplessness and pain of a caged tiger. एक जू में बंद, एक पिंजरे में बंद जानवर जो है TIGER, उसकी लाचारी और उसकी तकलीफ का इसमें एक्सप्लेनेशन दिया गया है स्टोरी में। दूसरा है animals shouldn't be caged for human enjoyment, they should live happily in the jungle. यहाँ मैंने जू लिख दिया है गाइज, ऐसा नहीं करो, उन्हें जंगल में रखो।
Okay, so animals जो है uh, उनको केज uh, में नहीं रखना चाहिए बांध के, सिर्फ हमारी uh, खुशी के लिए, हमारी एक्साइटमेंट के लिए उन्हें जंगल में खुला छोड़ना चाहिए। ओके, because वो लोग वहीं पे बिलोंग करते हैं। तो जो जहाँ बिलोंग करना करता है उसे वहीं रखना चाहिए। जैसे TIGER ज़ू में नहीं बिलोंग करता है, वो जंगल में करता है, और आप बाथरूम में नहीं, आप घर में बिलोंग करते हैं, राइट। सो गाइस, उम्मीद है आपको ये स्टोरी पसंद आई। अब मिलते हैं हम नेक्स्ट लेक्चर में, जहां मैं आपको दूसरी कोई चैप्टर एक्सप्लेन करूंगी। तब तक के लिए have a nice time.